आदे पुर्पे तक्सिन करना जाई जी यही बिसंत बहुत आसान आई है देखो अरे वाद हुसेन आपको ने यह सची में आ गया तो चलो मैं आपसे कुछ क्वेशेंस करती हूँ लेकिन वाम में बाद में करूँगा क्यों हुसेन अभी पढ़ने का वक्त है तो पढ़ाई करो मेरे पेट में बहुत जर्द हो रहा है अच्या अपना पढ़ने का बहाना बनाते हो नहीं सारा मैं जूट बोलके गुना नहीं करना चाहता ओ सॉरी हुसेन मुझे माफ करना मुझे लगा कि आपना पढ़ने का पाना बना रहे हो अच्या अब मुझे बताओ कि आपको कि जबा दर्द हो है यहाँ पेट के दायने चरा अच्या तो आज सुबा फ्रेश होए है मैं तो आज सुबा फ्रेश होता हूँ अच्छा, तो जरूर आपने खाना खाने से पहले हैंड वाश करना पूल जाएंगे नहीं मा तो अमेशे हैंड वाश करता हूँ खाना खाने के पहले हो खाना खाने के पाद भी अच्छा तर्ण तो हो खाही क्योंकि आज कर जो भाहा की चीजे जो खाने लगी हो नहीं, जब से डेड़ी और ममा ने समझाया, जब से मैं नहीं कहाता भावी चीजे, और मैं खाली घर की हेंदी हेंदी चीजे ही खाता हूँ अच्छा, जड़ा आप सोच के देखो करिया, खाना खाने वाद, खाना खाने के तुरात बाद सो तो नहीं गये थे मुझको याद है, मैं खाना खाने के बाद थक गया था, आज मैं तो फिर सो गया था अच्छा, इसी वज़े से आपके पेट में जर्द हो रहा है, चलो, कोई बात नहीं, पानी पी लेना आराम मिलेगा मैंना भी तो पानी पिया था तो फिर एक काम करो, जाके डैडी से दवाई ले लो, वो डैडी दवाई दे लेंगे अच्छा, ठीक है मैं डैडी, ये पास जाके दवाई ले ले जाओ एक मिनेट, हुसेन, क्या हुआ हुआ सारा मुझे यार आया, जब कभी भी हमें डैड़ हो, तो फिर उदर दवाई जगाबे हम अपने बाएना राजुर रखेंगे ति आज इसमिला पड़े, जरूर आराम मिलेगा इसे अल्ला, फिर तो हमको दवाई लेंगी कोई ज़रती नहीं है नहीं, उसेन, दवाई अपनी जगाबे काम करती है और दुआर अपनी जगाबे काम करती है दुआ पढ़ने से अल्ला साला खीपा देते हैं अच्छा हुसेन, एक बात बताओ, सोच देखुर कि आपने हैट बहुत अच्छे से वाश की हैं जब आपने हैंड अप्छे से वाश करते हैं तो खाने के साथ साथ हमारे श्कमित में जब चले जाते हैं वो दढ़ते हैं नहीं, मैंने अपने दोनों हैंड शोप से 20 सेकंड तक किया थे अच्छा, फ्रेंट्स आप भी उसेन की तरह ही 20 सेकंड शेंड बता है और हमें तरह साथ सफाय का धिहां रटना चाहिए जैसे हमारा वजू कर देना चाहिए खाना खाने के बद अच्छे से हांगोश कर देना चाहिए दूआ पर लेनी चाहिए और अल्ला के शुक्रियादा भी करना चाहिए मैं तो हमें रटान रखाने के बाद अल्ला के शुक्रियादा करता हूँ और पूरा पेट भर के कभी खाना नहीं खाना चाहिए वे हमेशे अपने पेट को थोड़ा दूख खाली रखना चाहिए इस सब सुनन होते हैं और कभी खाना खाने के दीच में पाड़ी नहीं पीना चाहिए और कभी खाना खाने के तुरा अंतबाद नहीं सोना चाहिए यह बैड हैविट हो जी है अच्छे ठीक है अब आप कभी ऐसा मत करना हो और सोमक में पें तो होगा ही आप मैं कभी ऐसा नहीं करूँगा अच्छे खाने के लिए प्रेंड्स आपने हमारी पाड़ीयों मैंसे क्या क्या सीखा और मैं बता दी हुआ आपको इन चीजों का घ्यान रखना चाहिए आपको सब्से बले हैं डॉश कर दोगे हमेशा अब जोब होजू में रहना चाहिए और अपने हाथ बार बार भोदे पリसा इस आपकोड़ी बिल्ड़ी पिए पिंदर इन चीजों मैं वावाब